जय हिंद, स्वागत है आपका अपने Study 24 Jharkhand YouTube channel में। दोस्तों, आखिरकार Jharkhand board मैट्रिक और इंटरमीडिएट सहित क्लास 8, 9 और 11 के छात्रों के बोर्ड परीक्षा 2021-22 को लेकर के आज एक पॉजिटिव अपडेट प्रकाशित हुआ है, जो हम लोग यहां पर स्क्रीन में देख रहे हैं, जो आज के दैनिक हिंदुस्तान समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ है, जिसमें कहा गया है कि मंथन के बाद जैक अध्यक्ष का नाम लगभग तय, ऐलान आज। दोस्तों, आपके जिस झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष के अभाव में परीक्षा के तिथि का ऐलान नहीं हो पा रहा था, आपका एग्जाम रुका हुआ था और सारे परीक्षा से संबंधित कार्य रुके हुए थे, तो उस अध्यक्ष पद के लिए नाम तय हो गए हैं और आज इसका ऐलान किया जाएगा, यानी कि नियुक्ति की जाएगी। इसके बाद आपका परीक्षा का रूटीन भी जारी किया जाएगा। दोस्तों, इस न्यूज़पेपर में क्या लिखा है इसे हम लोग लाइन बाय लाइन देखें तो इसमें जो हेडलाइन दिया हुआ है, जो हम लोगों ने देखा कि मंथन के बाद जैक अध्यक्ष का नाम लगभग तय, अध्यक्ष कौन होगा वो नाम लगभग तय हो चुका है और ऐलान आज होगा। इसमें आगे जो दिया हुआ है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक के नए अध्यक्ष के लिए गुरुवार देर रात मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के बीच गहन चर्चा हुई। शिक्षा मंत्री और साथ ही साथ मुख्यमंत्री ने गहन चर्चा के बाद ये नाम तय कर लिए हैं कि आपका अध्यक्ष कौन होगा और उपाध्यक्ष कौन होगा झारखंड एकेडमिक काउंसिल का। दोस्तों, इसमें आगे जो दिया हुआ है कि बताया जा रहा है कि दोनों लोगों के बीच चर्चा के बाद नाम लगभग तय कर लिए गए हैं और शिक्षा मंत्री ने कहा कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों के नाम पर निर्णय ले लिया गया है और शुक्रवार को वह इसका ऐलान करेंगे। शुक्रवार को नहीं बल्कि आज ही इसका ऐलान करेंगे, जो हम लोग यहाँ पर हेडलाइन में देख रहे हैं कि ऐलान आज। दोस्तों, इसके बाद आगे जो हम लोग देखते हैं दिया हुआ है कि कई नामों की चर्चा, कौन अध्यक्ष होंगे कौन उपाध्यक्ष होंगे, इसको लेकर के कई नामों पर चर्चा हो रही है, लेकिन जो सिलेक्शन हो चुका है उसके बारे में यहाँ पर दिया है कि जैक अध्यक्ष के लिए कई नाम चर्चा में है और इनमें सबसे प्रबल दावेदार प्रोफेसर सुहासिनी बेसरा और प्रोफेसर अशोक कुमार सिंह को बताया जा रहा है, यानी कि इन दोनों में से किसी एक को अध्यक्ष के पद पर और उपाध्यक्ष के पद पर बैठाया जाएगा। दोस्तों, आगे जो दिया हुआ है कि दोनों शिक्षाविद हैं, यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अच्छे नाम कमाए हुए लोग हैं और इसे ही आपके झारखंड एकेडमिक काउंसिल का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष बनाया जाएगा। दोस्तों, आगे जो दिया है कि प्रोफेसर सुहासिनी झारखंड मुक्ति मोर्चा नेता स्टीफन मरांडी की पत्नी है, वहीं प्रोफेसर अशोक कुमार सिंह झारखंड मुक्ति मोर्चा के रांची जिला अध्यक्ष रह चुके हैं। दोस्तों, कल के अपडेट में जो हम लोगों ने देखा था कि अध्यक्ष के पद पर कांग्रेस पार्टी अपने करीबी लोगों को बैठाना चाह रही है, लेकिन यहाँ पर जो हम लोग देख रहे हैं कि इस पद पर जेएमएम के ही करीबी आदमी होंगे। दोस्तों, इसमें आगे जो दिया हुआ है कि professor PK Singh, professor Sudesh Sahu तथा डॉक्टर दिवाकर मिंज के नाम की भी चर्चा है और कोई नया नाम भी सामने आ सकता है। यानी कि आपका अध्यक्ष और उपाध्यक्ष कौन होगा ये फाइनलाइज अभी तक ओपन नहीं हुआ है, बल्कि ये जो चर्चा हुई है मुख्यमंत्री और साथ ही साथ शिक्षा मंत्री के बीच में, उसे गोपनीय रखा गया है और उसका ऐलान आज किया जाएगा कि आपका अध्यक्ष कौन होगा, उपाध्यक्ष कौन होगा। दोस्तों इसमें आगे जो देखते हैं हम लोग दिया हुआ है कि 15 सितंबर से खाली है पद। इसमें क्या कुछ लिखा हुआ है उसे मैं संक्षेप में आपको बता दूं कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष का जो पद है वो 15 सितंबर से खाली है, उपाध्यक्ष का पद भी खाली है, जिसके कारण आप सभी झारखंड बोर्ड के लगभग 15 से 16 लाख छात्रों के बोर्ड परीक्षा का रूटीन हो या फिर परीक्षा लेना हो या फिर जो आपका परीक्षा केंद्र का निर्धारण करना हो उसे फाइनल करना हो, अन्य सारे काम रुके हुए हैं, जिसके कारण आप सभी छात्रों का जारी शेड्यूल के अनुसार एग्जाम नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आपके झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के पद पर कौन बैठेंगे उसका आज ऐलान किया जाएगा, उसकी नियुक्ति की जाएगी। इसके बाद आपका परीक्षा का रूटीन भी निकलेगा। तो दोस्तों इस तरह से आप सभी झारखंड बोर्ड के क्लास 8 से लेकर के 12 तक के छात्रों के लिए ये बहुत बड़ा अपडेट था। और ठीक इसी तरह से आप सभी के लिए जो भी छोटे बड़े अपडेट होते हैं मैं इस YouTube channel पर अपलोड करता रहता हूं। इसीलिए आप सभी छात्र इस YouTube channel को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख लीजिए। और दोस्तों यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल या फिर इंफॉर्मेटिव रहा हो तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।